Class 11 chapter number 21 some special series RD Sharma exercise 20.1 21.2 का क्वेश्चन नंबर फाइव है। क्वेश्चन नंबर फाइव में हमें क्या करना है, इस सीरीज का सम निकालना है। तो आपको तो देखते ही लग गया होगा कि इसमें मेथड ऑफ डिफरेंस लगा अप्लाई करेंगे, लेकिन आप खुद सोचो, हम तो यहाँ पे क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं तो हमें पता है कि हमें यहाँ पे मेथड ऑफ डिफरेंस ही लगाना है, क्योंकि हम टॉपिक ही वही पढ़ रहे हैं। लेकिन आप पेपर में कैसे पहचानोगे ये सोचो। तो पेपर में हम कैसे पहचानेंगे, आप देखो, अब देखो पहले तो ये देखो कि क्या ये सीरीज एपी में है। तो then आप देखोगे तो ये जो सीरीज है ये ना तो एपी में है ना तो जीपी में है। अगर एपी और जीपी दोनों में नहीं है तो हमारे पास एक ही फॉर्मूला बचता है सम निकालने का, that is sigma N. तो हमें ए एन निकालना, फाइंड करना पड़ेगा। तो ए एन फाइंड करने के लिए या तो कुछ पैटर्न चाहिए या तो फिर हम मेथड ऑफ डिफरेंस लगा लेंगे। तो आप देखो डिफरेंस, मेथड ऑफ डिफरेंस कब अप्लाई कर सकते हैं, जब इनके टर्म्स को इनके टर्म्स का जो डिफरेंस है वो जो सीक्वेंस है वो एपी या फिर जीपी में हो। आप देखो इनका टर्म्स का difference three minus one two, six minus three three, ten minus six four, fifteen minus ten five. अब देखो आपने इनके टर्म्स का डिफरेंस करा, देन जो सीक्वेंस बन रही है वो एपी में है। आप चेक कर लो, three minus two one, four minus three one, five minus four one, देख रहे हो डिफरेंस क्या है, एपी में है। देन हम यहाँ पे मेथड ऑफ डिफरेंस अप्लाई कर सकते हो। कैसे करते हैं अब आप वो देखो। तो आप इस सीरीज को एस के इक्वल ले लो। क्या करते हैं, इस सीरीज को एस के इक्वल ले लेते हैं। One plus three plus six plus ten plus fifteen and plus so up to so on, ठीक है। फिर देन हम यहाँ पे एस करेंगे, फिर से एस लिखेंगे। इस बार क्या करेंगे, एक टर्म खिसका के लिखेंगे। अब देखो लास्ट टर्म सपोज कर लो ए एन, ठीक है। एक टर्म खिसका के लिख रहे हैं, मतलब अब एक टर्म खिसका के लिखने का मतलब है कि आप यहाँ से स्टार्ट करो लिखना, one plus three plus six plus ten and up to so on. अब आप बताओ यहाँ पे कौन सा टर्म आएगा, यहाँ पे ए एन आएगा, ए एन माइनस वन आएगा कि ए एन माइनस टू आएगा। अब आप ये सोचो। तो आप देखो आपने कितने टर्म को पीछे करा है, एक टर्म पीछे कर दिया ना। अब देखो यहाँ पे था ए वन, तो यहाँ पर आना था ए वन, लेकिन यहाँ पे ए वन आया है क्या, नहीं भैया ए वन नहीं आया, कोई भी टर्म नहीं आया। उसी तरह से आप देखो यहाँ पर ए टू, यहाँ पर क्या आया ए वन, ए थ्री के साथ क्या है ए टू, ए फोर के साथ क्या है ए थ्री, ए टू के साथ कौन है ए थ्री, मतलब एक छोट पीछे वाला। तो ए एन के साथ कौन होगा ए एन माइनस वन, और फिर देन यहाँ पे होगा ए एन। अब आप इनको माइनस कर लो, Minus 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 minus, ठीक है। तो अब देखो S minus S zero, one minus zero one, three minus one two, six minus three three, ten minus six four. और मैंने आपको क्या बताया, जहाँ पे आपने कुछ माइनस नहीं करा उसे हटा दो, आप ब्रैकेट से अलग कर लो। और ये हो गया ten plus fifteen five and up to so on. ये कहाँ तक जाता है, एन माइनस वन टर्म्स तक जाता है। क्यों भैया एन माइनस वन टर्म्स तक ही क्यों गया? अब देखो स्टार्ट कहाँ से हुआ है, डिफरेंस होना ये स्टार्ट यहाँ से हुआ और यहाँ पे एंड हो चुका है, ठीक है। और ये टोटल नंबर ऑफ टर्म्स कितने हुए, एन माइनस वन टर्म्स हुए। अब देखो ये है ए वन और ये है ए एन माइनस वन, तो टोटल नंबर ऑफ टर्म्स कितने हुए, ए एन माइनस मतलब एन माइनस वन टर्म्स हुए। और लास्ट में ये आ जाएगा ए एन, तो ये हो जाएगा माइनस ए एन। इस ए एन को आप इधर शिफ्ट कर लो तो ये हो जाएगा A N which is equal to one plus two plus three plus four plus five plus up to so on plus N minus one, ठीक है। अब आप देखो आपको अब नेक्स्ट क्या करना है, इस सीरीज का सम निकालना है, इस सीरीज का। तो ये जो सीरीज है ये किसमें है, एपी में है। तो आप यहाँ पे एपी का सम का फॉर्मूला लगा दो। देखो three minus two one, four minus three one, five minus four one. तो यहाँ पे एपी का सम का फॉर्मूला क्या होता है, एपी का सम का फॉर्मूला होता है S N equal to N upon two, two A plus N minus one D. अब आप कंपेयर करो, ए क्या है, ए होता है फर्स्ट टर्म, फर्स्ट टर्म है टू, डी होता है कॉमन डिफरेंस, कॉमन डिफरेंस क्या है वन, ठीक है। तो यहाँ पर रिप्लेस करो तो क्या बनेगा, वन प्लस और एन क्या है, नंबर ऑफ टर्म्स है एन माइनस वन। ध्यान रखना है, कभी कभी हम जल्दबाजी में क्या करते हैं, एन ही रख देते, एन को एन ही रहने देते हैं और एन माइनस वन रिप्लेस नहीं करते हैं एन के जगह, तो दिक्कत हो जाती है। तो आप एन के जगह एन माइनस वन रिप्लेस कर दो, N minus one upon two, two A, A है ये two plus N minus one minus one और डी की वैल्यू है one, one plus N minus one upon two, four plus N minus two. A N which is equal to one plus N minus one upon two. अब देखो फोर माइनस टू टू हो जाएगा, फोर माइनस टू टू, तो ये हो गया एन प्लस टू। अब आप एलसीएम ले लो तो ये टू उधर और इनको मल्टीप्लाई करो, N in into N, N square, N square plus two N minus N और ये हो गया माइनस टू अपॉन में टू।
देन ये क्या बनेगा, माइनस टू, तो ये टू से two cancel, n square two n minus n, n upon two, तो ये हो गया ए एन। तो हमारा ए एन आ गया n square plus n upon two. क्या हमें ए एन ही निकालना था? नहीं भाई, हमें ए एन तो नहीं निकालना था, हमें तो इस सीरीज का सम निकालना था। और सम निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, sigma A N. S N निकालने का फॉर्मूला होता है सिग्मा ए एन। तो कर दो sigma N, S N equal to sigma A N, और ए एन की वैल्यू है n square plus n upon two, n square plus n upon two. अब आप क्या करो, टू को इसके नीचे, टू को इसके नीचे, तो ये हो जाएगा sigma n square upon two plus n upon two. अब हम क्या कर सकते हैं, सिग्मा को अलग अलग कर सकते हैं, तो देन आप सिग्मा को अलग अलग कर दो, sigma n square upon two plus sigma n upon two. अब आप देखो हम सिग्मा से कांस्टेंट को बाहर कर सकते हैं, तो कांस्टेंट को बाहर कर दो, तो ये हो जाएगा one upon two sigma n square plus one upon two sigma n. अब आप यहाँ पे फॉर्मूला लगा दो। अब देखो सिग्मा एन स्क्वायर का फॉर्मूला होता है n n plus one two n plus one upon six, और सिग्मा एन का फॉर्मूला होता है n n plus one upon two. तो one upon two sigma n square का फॉर्मूला है n n plus one two n plus one upon six plus one upon two sigma n का formula n n plus one upon two. ठीक है, आई होप आपको यहाँ तक तो कोई इशू नहीं हुआ होगा। अब आप देखो वन अपॉन टू तो सारे में है, अब देखो वन अपॉन फोर को हमने बाहर कर लिया, अब देखो सिक्स को लिख सकते हो ना, थ्री इंटू टू, तो पीछे रह जाएगा, और एन एन प्लस वन भी बाहर हो सकता है, एन प्लस वन और एन को हमने बाहर कर लिया, तो पीछे रह गया two n plus one upon three, और यहाँ पे रह जाएगा, क्या रह जाएगा, यहाँ पे रह जाएगा वन। तो ये बना n n plus one upon four, LCM आप लोगे तो ये इधर ये इधर, तो one into two n plus one, two n plus one और three into one three upon में थ्री, अपॉन में थ्री। ठीक है, तो ये हो जाएगा n n plus one upon four, ये हो गया two n plus four, two n plus four upon three. ऊपर में क्या कॉमन है, ऊपर में टू कॉमन है, तो आप टू को कॉमन कर लो, तो ये हो जाएगा n n plus one upon four, ऊपर से हमने टू कॉमन करा तो पीछे रह गया n plus two upon three, इस टू से ये टू कैंसिल, तो ये हो जाएगा n N plus one N plus two upon three into two six, तो ये हो गया हमारा एस एन। ठीक है, तो आप देखो एक बार फिर हम आगे बढ़ते हैं। एस एन हमारा क्या हो जाएगा, N N plus one N plus two upon six. एक बार मैं चेक कर लूँ, अपॉन सिक्स, हाँ बिल्कुल ठीक है। तो आप देखो एक बार सारे प्रॉब्लम में हमें ऐसे ही करना है, ठीक है, कोई भी डिफरेंस तो है नहीं किन्हीं में भी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स है। क्वेश्चन नंबर सिक्स में सीरीज दिया हुआ है one plus four plus thirteen plus forty plus one two one है क्या? हाँ वन टू वन ही है, ठीक है। तो आप देखो ये भी सीरीज जो है वो ना तो एपी में है और ना भी ना ही जीपी में है। तो आप एक बार चेक करो कि इनका टर्म्स के डिफरेंस करने पर क्या बन रही है। Four minus one three, thirteen minus four, thirteen minus four nine, forty minus thirteen, forty minus thirteen twenty seven और one twenty one minus fourteen eighty one. अब आप देखो अभी तक क्या हो रहा था, अभी तक जो भी हम सब्ट्रैक्ट कर रहे थे जो रिजल्टेंट सीक्वेंस आ रही थी वो एपी में आ रही थी। इस बार आप देखो ये जो सीक्वेंस है एपी में नहीं है, देख लो nine minus three six, twenty seven minus nine eighteen, difference तो सेम नहीं है भैया। तब हम क्या करेंगे, मेथड ऑफ डिफरेंस नहीं लगा पाएंगे क्या? बिल्कुल आप लगा पाएंगे। मैं मैंने क्या बोला था, अगर टर्म अगर डिफ अगर टर्म के डिफरेंस करने के बाद जो रिजल्टेंट सीक्वेंस है अगर वो एपी या फिर जीपी बन जाए then हम वहां पे अप्लाई करते हैं मेथड ऑफ डिफरेंस। अब ध्यान से देखो ये जो सीक्वेंस है ना ये जीपी में है। आप देखो नाइन को थ्री से डिवाइड करो, नाइन को थ्री से डिवाइड करो थ्री आएगा, ट्वेंटी सेवन को नाइन से डिवाइड करो थ्री आ जाएगा। इसी तरह से आप एटी वन को ट्वेंटी सेवन से डिवाइड करोगे थ्री आएगा। देख रहे हो रेशियो सेम है, रेशियो सेम है तो ये जो सीक्वेंस है वो किस में हो जाएगा, जीपी में हो जाएगा। ठीक है, तो इसलिए हम यहाँ पर मेथड ऑफ डिफरेंस अप्लाई कर सकते हैं। तो करते हैं, तो इस सीरीज को एस के इक्वल ले लो, S equal to one plus four plus thirteen plus forty plus twelve and up to so on, फिर up to so on plus N. ध्यान रखना इस सीरीज का सम हमें इनफाइनाइट टर्म्स तक नहीं, क्या बोलते हैं, एन टर्म्स तक निकालना, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। अगर इनफाइनाइट के लिए बोलेगा तो भैया तो क्या करेंगे, आपको इन एन को इन्फिनिटी अप्रोच करना पड़ेगा। अगर आप एन को इन्फिनिटी अप्रोच करोगे then वो इन्फिनिटी ही आएगी।
फिलहाल हमें उतने डीप नहीं जाना है, अब बस देखो एन टर्म तक हम कैसे निकालते हैं। तो आप एक टर्म को खिसका कर लिखो, तो यहाँ से स्टार्ट करो, इस सीरीज को लिखना one plus four plus thirteen plus forty plus and up to so on. यहाँ पर क्या आएगा, A N minus one plus A N. क्यों? क्योंकि आपने एक टर्म छोड़कर लिखा है ना। अब देखो सेकेंड टर्म के सामने लिखा है फर्स्ट टर्म, थर्ड टर्म के सामने लिखा है सेकेंड टर्म, तो एन एस टर्म के सामने क्या आएगा, एक टर्म कम होगा। अब देखो थर्ड टर्म के साथ क्या होना आया, सेकेंड टर्म, तो एन टर्म के सामने क्या आएगा, N minus one S term. ठीक है, अब आप इनको सब्ट्रैक्ट कर दो, minus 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 minus, ठीक है, एस माइनस एस ये हो गया जीरो, वन में से कुछ भी माइनस नहीं करो वन। मैंने आपको क्या बताया था, जो जिसमें से आप कुछ भी माइनस नहीं करोगे, यहाँ कोई नंबर है क्या? नहीं भैया कोई नंबर नहीं है। Then इनमें ब्रैकेट से इन्हें अलग कर देना, इन्हें ब्रैकेट से अलग कर देना है, इस बात का ध्यान रखना। Four minus one three, thirteen minus four nine, forty minus thirteen twenty seven, ओह यहाँ पे ये कैसा, हाँ one twenty one minus forty eighty one and up to so on. ये कहाँ तक जाएगा ये सीरीज, ये total N minus one terms तक जाएंगे। ठीक है, क्यों? अब देखो, और ये माइनस एन, इनमें कुछ माइनस हो रहा है क्या? नहीं, तो इन्हें ब्रैकेट से अलग कर दिया। अब देखो सब्ट्रैक्शन कहाँ पे कर रहे हो, सब्ट्रैक्ट कहाँ पे कर रहे हो दो नंबर का, इसी के बीच में जहाँ पे मैंने मार्क करा है। तो ये टोटल नंबर ऑफ टर्म्स कितने होंगे, आप देखो स्टार्ट हो रहा है, आप देखो ये है ए वन और ये है ए एन माइनस वन। ठीक है, इसको आप नोटिस करो, ये है ए वन, वन क्या फर्स्ट टर्म है ना, तो ए वन और ये है एन माइनस वन, तो वन से लेके एन माइनस वन, तो टोटल नंबर ऑफ टर्म्स कितने हुए, N minus one, that is it. ठीक है, तो अब हमें क्या करना है बेसिकली, इस ए एन को आप इधर सेट कर लो, तो ये हो गया A N which is equal to one plus three plus nine plus twenty seven plus eighty one and up to so on N minus one terms तक। ठीक है, ये क्या लिखा भाई आपने, आप समझते रहो, सब चीज़ मैं ही समझाऊँ क्या, ऐसी बात नहीं है। अब देखो, अब देखो ये जो सीरीज है ये जीपी में है ना, नाइन को थ्री से डिवाइड करोगे थ्री, ट्वेंटी सेवन को नाइन से डिवाइड करोगे थ्री, एटी वन को ट्वेंटी सेवन से डिवाइड करोगे थ्री। तो हमें क्या करना है, इस सीरीज का सम निकालना है एन माइनस वन टर्म तक। ठीक है, तो तो जीपी का सम का फॉर्मूला क्या होता है? जीपी का सम का फॉर्मूला होता है A R raise to power N minus one upon R minus one. तो अब देखो यहाँ पे ए क्या है, ए होता है फर्स्ट टर्म, फर्स्ट टर्म है थ्री, आर होता है कॉमन रेशियो, कॉमन रेशियो है थ्री, और नंबर ऑफ टर्म एन होता है नंबर ऑफ टर्म। ध्यान रखना यहाँ पे नंबर ऑफ टर्म्स है एन माइनस वन, रिप्लेस कर दो यहाँ पर। तो ये हो जाएगा one plus three into three raise to power N minus one upon में थ्री माइनस वन, ठीक है, which is equal to one plus three into three raise to power N minus one upon three minus one two. LCM ले लो आप, इधर करोगे तो ये हो जाएगा टू प्लस, अंदर शिफ्ट करो आप तो ये हो जाएगा three into three raise to power N plus one, क्या हो जाएगा, हाँ three, three into three raise to power N. तो when bases are same powers are added, तो ये हो जाएगा N plus one, three raise to power N plus one, और ये हो गया माइनस थ्री, ठीक है, अपॉन में टू, यहाँ पे अपॉन में टू भी है, ठीक है। तो ए एन बनेगा A N which is equal to two minus three one, three raise to power N plus one minus one upon में टू, ठीक है। तो ये हो गया आपका ए एन। Then हमें निकालना है एस एन, क्या निकालना, एस एन निकालना है। तो एस एन क्या होता है, एस एन होता है सिग्मा ए एन, यहाँ पर ए एन क्या है, ये ए एन है three raise to power N plus one minus one upon two. ध्यान रखना यहाँ पे एन जो है वो वन से लेकर एन तक वेरी करता है, ठीक है। इस अगर आपने एन के जगह आर भी रख लिया ना तो कोई दिक्कत नहीं, एन को भी रखोगे कोई दिक्कत नहीं है। अब ये वन बाई टू कॉन्स्टेंट है, इसे बाहर कर दिया हमने, तो ये हो गया sigma N varies from one to N three raise to power N plus one minus one, ठीक है। अब हम क्या कर सकते हैं, अलग अलग कर सकते हैं, सिग्मा को हम अलग अलग कर सकते हैं, तो ये हो जाएगा three N varies from one to N, ये हो जाएगा three raise to power N plus one minus sigma N varies from one to N one. अब आप देखो यहाँ पर sigma three raise to power N plus one N varies from one to N क्या होगा, इसको आप एक बार ओपन करो। अब देखो एन कहाँ से कहाँ वेरी कर रहा है, एन जो है वो हमारा one two three N up to so on N है, मतलब आप एन के जगह वन रिप्लेस करो तो ये हो जाएगा one plus one two three square, फिर बीच में प्लस, फिर एन के जगह टू रिप्लेस करो टू प्लस वन थ्री, फिर प्लस और फिर एन के जगह फोर रिप्लेस करो, सॉरी सॉरी थ्री रिप्लेस करो, तो three plus one four and up to so on, कहाँ तक रिप्लेस करना है एन तक, तो ये हो जाएगा three raise to power n plus one. तो बेसिकली हमें इस सीरीज का सम निकालना है, ठीक है। Sigma three raise to power n plus one का मीनिंग है ये, ये पूरा। तो इस सीरीज का सम कैसे निकालेंगे, आप ध्यान से देखो, ये जो सीरीज है ये जीपी में है। थ्री की पावर थ्री को थ्री की पावर टू से डिवाइड करोगे थ्री आएगा, थ्री की पावर फोर को थ्री की पावर थ्री से डिवाइड करोगे देन थ्री आएगा, तो देन रेशियो सेम है, तो ये सीरीज जीपी में है, क्योंकि मैंने भी आपको बताया। तो अब यहाँ पे जीपी का सम का फॉर्मूला लगा दो। जीपी का सम का फॉर्मूला क्या होता है, A into R raise to power n minus one upon में आर माइनस वन। तो यहाँ पे ए, ए होता है first term, this is a, this is R, और एन तो एन ही है, एन तो एन ही है, तो ये हो जाएगा three raise to power, sorry three square into three raise to power n minus one upon में थ्री माइनस वन, तो ये हो जाएगा nine three raise to power n minus one upon में टू, कुछ ऐसा बनेगा, ठीक है। अब देखो फिर से मुझसे स्मॉल से मिस्टेक हो गई है। अब देखो यहाँ पे ना एन माइनस वन टर्म्स था, तो हमें एन की जगह एन माइनस वन रिप्लेस करना था, तो ये हो जाएगा n minus one, n minus one, तो ये हो जाएगा three raise to power n, ठीक है। When bases are same powers are added, n minus one plus one, then ये हो जाएगा n minus one, sorry n ही हो जाएगा, तो ये हो जाएगा three raise to power n, three raise to power n, तो यहाँ स्टार्ट होगा वन से और एंड होगा एन पर, तो नंबर ऑफ टर्म्स तो एन ही होंगे, लेकिन फर्स्ट टर्म थ्री हो जाएगा, तो ये जाएगा थ्री मल्टीप्लाई करोगे तो when bases are same power added n plus one minus three upon में टू, ये हो जाएगा वन अपॉन टू, इसकी वैल्यू हो जाएगी three raise to power n plus one minus three upon में टू, और माइनस इसकी वैल्यू हो जाएगी, अब आप देखो सिग्मा लैम्डा क्या होता है, लैम्डा एन, यहाँ पे लैम्डा क्या होता है कांस्टेंट होता है, यहाँ पे वन है तो वन एन हो जाएगा। एलसीएम ले लो देन, आप एलसीएम लोगे तो क्या बनेगा, ये इधर one upon two three raise to power n plus one minus three minus two n upon में टू, तो ये हो जाएगा one upon two, sorry one upon four, two into two four, और ये हो जाएगा three raise to power n plus one minus two n minus three, ये हो गया एस एन, ठीक है। अब देखो एक बार, फिर हम आगे बढ़ते हैं। अब देख लो एक बार। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन, हमें इस सीरीज का सम निकालना है। सीरीज क्या है, three plus eighteen plus fifty seven plus one thirty two plus two hundred twenty five and up to so on, ठीक है। अब देखो ये सीरीज ना तो एपी में है ना तो जीपी में है। आप चेक करो क्या आप यहाँ पे मेथड ऑफ, तो हमें क्या करना होता है, अगर कोई भी सीरीज जो कि एपी और जीपी दोनों में नहीं है तो हमें हम अगर हमें उन सीरीज का सम निकालना, अब याद रखना हमें एन टर्म्स तक सम निकालना है, ठीक है। तो सम निकालने का तरीका फॉर्मूला क्या होता है, सिग्मा ए एन। सम निकालने का फॉर्मूला होता है सिग्मा एन। तो बेसिकली हमें यहाँ पे ए एन फाइंड करना होता है। तो अब देखो ए एन हम डायरेक्टली नहीं फाइंड कर सकते यहाँ पर कभी, मतलब हमने पहले पार्ट में पढ़ा था कि ए एन मतलब फर्स्ट एक्सरसाइज में कि ए एन हम क्या कर रहे थे, पैटर्न को नोटिस करके फाइंड कर लेते थे, लेकिन अब ध्यान से देखो यहाँ पे कोई पैटर्न बन ही नहीं रहा, मतलब हम पैटर्न को ऑब्जर्व कर कर तो ए एन फाइंड नहीं कर पाएंगे। Then हम वहाँ पे क्या करते हैं, मेथड ऑफ डिफरेंस अप्लाई करते हैं। अब अब देखो, लेकिन मेथड ऑफ डिफरेंस हम वहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं जब हम इनके टर्म्स का डिफरेंस करें, तो डिफरेंस करने के बाद जो सीक्वेंस बने वो या तो एपी में हो या तो जीपी में हो। ध्यान बस ये रखना है कि हम डिफरेंस करते जाएंगे जब तक वो सीक्वेंस एपी या फिर जीपी में कन्वर्ट ना हो जाए। तो आप देखो पहले कर कर देख लो। आप देखो ये वाला जो ये वाला जो प्रॉब्लम है इसमें एक बार डिफरेंस करने से एपी में कन्वर्ट नहीं होने वाला। आप देखो मैं मैं आपको शो करता हूँ। अब देखो सीरीज क्या है, three plus eighteen plus fifty seven plus one thirty two plus two hundred twenty five and up to so on. Eighteen minus three, eighteen minus three fifteen, fifty seven minus eighteen thirty nine, one thirty two minus fifty seven ये कितना हो जाएगा seventy five, two twenty five minus one thirty two ये हो जाएगा वन ट्वेंटी थ्री, ठीक है। तो आप ध्यान से देखो ये जो सीक्वेंस है जीपी में तो हो ही नहीं सकता, वो तो डायरेक्टली हमें पता चल रहा है कि रेशियो सेम नहीं आने वाला है यहाँ पर। आप डिफरेंस भी कर कर देख लो, आप देखो इनका डिफरेंस करो, Thirty nine minus fifteen twenty four, seventy five minus thirty nine, seventy five minus thirty nine ये हो जाएगा seventy five minus thirty nine thirty six हो जाएगा। तो ए पी में नहीं बना ना, क्योंकि पहले में आ रहा है ट्वेंटी फोर, दूसरे वाले में आ रहा है थर्टी सिक्स, डिफरेंस सेम नहीं आ रही है, तो एपी में नहीं है। Then हम क्या करेंगे, आप फिर से एक बार डिफरेंस कर लो, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी फोर, ये हो गया थर्टी सिक्स और ये हो गया क्या थर्टी सिक्स फोर्टी एट। अब देखो अब जाके ये एपी में कन्वर्ट हुई है, ट्वेल्व माइनस ट्वेल्व ट्वेल्व और ये हो गया ट्वेल्व। अब आप then अगर आप माइनस करोगे तो ये तो जीरो में ही कन्वर्ट हो जाएगा, ट्वेल्व माइनस ट्वेल्व जीरो हो जाएगा, तो हम नहीं करेंगे आगे, हम आगे नहीं बढ़ेंगे, ठीक है। तो बेसिकली हम ना यहाँ पे अभी तक क्या करते आ रहे थे, मेथड ऑफ डिफरेंस में सीरीज लिखते थे, फिर दूसरा सीरीज को एक टर्म छोड़कर यहाँ से लिखते थे कुछ ऐसा, यहाँ पे भी ये टर्म आएगा, ठीक है। इसी सीरीज को हम एक टर्म छोड़कर लिखते थे और इनका डिफरेंस कर लेते थे, यही करते थे। यहाँ पे हम ये नहीं कर पाएंगे, मतलब हम कर सकते हैं, बहुत लेंथी हो जाएगा बहुत इस तरह। तो हम यहाँ पे क्या अप्लाई करेंगे, ऐसा कुछ कर लेंगे। आप देखो इस, ये बेसिकली शॉर्ट ट्रिक में आता है, लेकिन आप इसको याद रख सकते हो। अब देखो हम कितनी बार सब्ट्रैक्ट करते रहेंगे, तो आप इसको ध्यान में रखो। हम देखो कैसे हम अब आप ए एन लिखेंगे। अगर कुछ ऐसा हो जाए कि एक बार से ज़्यादा आपको सब्ट्रैक्ट करने की ज़रूरत पड़ रही है, then हम ए एन कैसे, बेसिकली हमें करना क्या, बेसिकली हमें ए एन ही फाइंड करना है और कुछ भी नहीं करना, ठीक है। तो आप देखो एक बार डिफरेंस करने से तो ए बी में कन्वर्ट नहीं हुआ, हमें टू टाइम्स डिफरेंस करना पड़ा है। Then हम कैसे ए एन फाइंड करेंगे, आप देखो हम ये वाले मेथड को ना इस वाले केस में भी अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। लेकिन मैं मेथड डिस्कस नहीं कर रहा, आपको डायरेक्टली बता रहा हूँ, तो आप इसलिए थोड़ा सा ध्यान में रखना कि मैंने यहाँ पे अलग मेथड डिस्कस करा है, मतलब बता अलग मेथड से ये वाले प्रॉब्लम को करा है, ठीक है। तो अब देखो हम ए एन कैसे लिखेंगे, ए एन लिखेंगे थ्री प्लस, आपको फर्स्ट जितने भी आप डिफरेंस करोगे उन सारे का फर्स्ट वाले को ले लेना है, ठीक है। थ्री प्लस फिफ्टीन, अब आप देखो इसके साथ लगाएंगे हम एन माइनस वन अपॉन में फैक्टोरियल वन, ठीक है। क्या लगाएंगे इसके साथ हम लगाएंगे n minus one factorial one, ठीक है, प्लस ट्वेंटी फोर। फिर then हम इसके साथ क्या अप्लाई लगाएंगे, इसके साथ लगाएंगे n minus one n minus two upon में फैक्टोरियल टू, ठीक है, प्लस फिर है ट्वेल्व। अब देखो फिर ट्वेल्व के बाद अब आप माइनस करोगे इनको तो ज़ीरो बन रहा है, तो हमें वहाँ तक सब्ट्रैक्ट करना है। इस मेथड का ये रूल है कि हमें वहाँ तक सब्ट्रैक्ट करना है जहाँ तक ज़ीरो ना बन जाए। तो अब देखो यहाँ पर ज़ीरो बन रहा है तो इसलिए हम यहाँ पे ही रुक गए, क्योंकि ज़ीरो के साथ कुछ भी कर लो क्या ही मतलब बनता है।
तो हमें इसके साथ क्या लगाएंगे, n minus one, n minus two, n minus three upon में थ्री फैक्टोरियल, ठीक है। और ये हो गया आपका ए एन। तो I hope आपको समझ आया होगा कि हमने कैसे यूज करा है। क्या करना है, थ्री पहले के साथ वन, दूसरे के साथ एन माइनस वन अपॉन में फैक्टोरियल वन, तीसरे के साथ n minus one, n minus two upon factorial two, तीसरे वाले के साथ, सॉरी चौथे के साथ n minus one, n minus two, n minus three upon factorial three. और अगर इसके आगे भी होता तो हम इसी पैटर्न से आगे बढ़ते, ठीक है। अब आप क्या करो, बस सॉल्व करो और खत्म हो जाएगा। तो थ्री का फैक्टोरियल मतलब सिक्स, टू का फैक्टोरियल तो टू ही होता है, तो ये हो गया ट्वेल्व। तो ए एन हो जाएगा थ्री प्लस मल्टीप्लाई करो fifteen n minus fifteen twelve, इनको आप मल्टीप्लाई करोगे तो n square minus two n minus n plus two plus two n minus one n minus two n minus three. अब देखो मैंने बहुत ट्राई करा कि मैं ये वाला ट्रिक यहाँ पे ना बताऊं, लेकिन ये बिना ट्रिक के ये सॉल्व नहीं होगा इतना ईजी। मैंने ट्राई करा था, बहुत मुश्किल जा रहा है, बहुत लेंथी जा रहा है, तो ये वाला मेथड इजी है, ठीक है। अब देखो एक प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए बहुत सारे मेथड हो सकते हैं, लेकिन मुझे जो बेस्ट लगता है मैं वही बताता हूँ, ठीक है। तो इसलिए ऐसा मत समझना कि ये एक ही मेथड है इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने का, ऐसा नहीं, बहुत सारे मेथड है, सौ मेथड है, ठीक है। लेकिन मुझे उनमें से यही बेस्ट लगा, इसलिए मैंने आपको ये वाला कराया। ये हो जाएगा three plus fifteen n minus fifteen, multiply करो आप, देखो इनको मल्टीप्लाई करके आएगा, इनको मल्टीप्लाई कर कर आ रहा है twelve n square minus three n plus two, और इसमें आप एन माइनस थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, इसमें करो एन क्यूब। अब देखो ना ये और ये दोनों में कोई डिफरेंस तो नहीं है, तो हम एक से इसको दो मार क्यों ही मल्टीप्लाई करेंगे। मल्टीप्लाई करो इसको n cube minus three n square plus two n, अब आप माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करोगे minus three n square minus three into minus three n nine n और minus three into two minus six, ठीक है। ये हो जाएगा three plus fifteen n minus fifteen, अंदर शिफ्ट करो तो ये हो जाएगा twelve n square minus thirty six n plus twenty four, यहाँ पे शिफ्ट करोगे तो two n cube, two n cube ये हो जाएगा। आप देखो इनको minus three n square minus three n square minus six n square और उसको टू से, तो ये हो जाएगा minus twelve n square, two n plus nine n eleven n और eleven into two twenty two n minus twelve, ठीक है।
यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए आपको। ये हो गया two n cube, two n cube. अब देखो twelve n square minus twelve n square, twelve n square cancel, minus thirty six n, twenty two n और फिफ्टीन एन क्या बनेगा, इनको आप ऐड करोगे तो ये हो जाएगा thirty seven n minus thirty six n, ये हो जाएगा माइनस एन, ठीक है, माइनस एन। अब देखो twenty four plus three twenty seven, अब ध्यान से देखना, twenty, twenty four plus three twenty seven और minus twelve minus fifteen twenty seven, तो ये, ये, ये और ये कैंसिल हो जाएंगे और ये और ये हो ही गए, सारे कुछ हो गए ना, हाँ ठीक है। तो आप देखो ए एन ये आएगा। अब देखो सिंपली कितनी इजी, इजी वे में हमने ए एन निकाल लिया, ए एन निकाला, क्वेश्चन खत्म। और सब हमें एन टर्म्स तक निकालना था, तो एस एन क्या होता है, sigma A N, S N equal to sigma A N, sigma A N, A N is this two n cube minus n. अब सिग्मा को हम क्या कर सकते हैं, अलग अलग कर सकते हैं, तो कर दो आप, ये हो जाएगा sigma two n cube minus sigma n, which is, ये टू कांस्टेंट हम इसे बाहर कर सकते हैं तो पीछे रह जाएगा sigma n cube minus sigma n. अब आप देखो सिग्मा एन क्यूब का फॉर्मूला क्या होता है, सिग्मा एन क्यूब का फॉर्मूला होता है n n plus one upon two का होल स्क्वायर, और सिग्मा एन, सिग्मा एन का फॉर्मूला होता है n n plus one upon two. तो two n cube, n cube है n n plus one upon two का whole square minus sigma n, n sigma n है n n plus one upon two. अब आप देखो ओपन करोगे तो ये बनेगा n square n plus one का होल स्क्वायर टू और यहाँ पे हो गया फोर। अब आप देखो पावर को अलग अलग कर सकते हो ना, ये स्क्वायर इस पर करोगे तो एन स्क्वायर, इस ये स्क्वायर इस पर करा एन प्लस वन का स्क्वायर, फिर टू पर करा तो टू का square four minus n n plus one upon two, इससे ये हटाओगे तो ये हो गया टू। अब आप देखो इनमें क्या कॉमन है, इनमें n n plus one upon two common है, बाहर कर लिया, पीछे क्या रह गया एन एन प्लस वन और यहाँ हो गया माइनस वन, ठीक है। तो ये हो जाएगा n n plus one upon two और ये मल्टीप्लाई करोगे तो n square plus n minus one, ठीक है। तो आप देख लो एक बार, फिर हम आगे बढ़ते हैं।
अब आप देखो यहाँ पे प्लस एन का प्लस का एन क्या आएगा, आप देखो fifteen plus twenty two thirty seven n minus thirty six n, n रहेगा ना पीछे, तो यहाँ पर प्लस आएगा, ठीक है, तो यहाँ पर प्लस, ठीक है। अब आप ठीक है, तो एस एन हो जाएगा हमारा n n plus one upon two, और ये बना n square plus n plus one. तो आप देख लो एक बार, फिर हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट सीरीज है four plus six plus nine plus thirteen plus eighteen and up to so on. Next हमें इस सीरीज का सम निकालना है, ठीक है। तो आप देखो पहले चेक कर लो कि क्या दो बार डिफरेंस करने पर आ, दो बार डिफरेंस करने पर एपी बन रही या फिर दो से ज़्यादा बार डिफरेंस करने पर एपी बन रही या फिर जीपी जो। अब देखो हम मेथड ऑफ डिफरेंस कब अप्लाई करते हैं, जब सीरीज के टर्म का डिफरेंस करने पर जो रिजल्टेंट सीक्वेंस आए वो या तो एपी में हो या तो जीपी में हो, और हम डिफरेंस तब तक अप्लाई कर सकते हैं जब कि जब तक वो कन्वर्ट ना हो जाए या फिर जीरो तक ना पहुंच जाए, ठीक है। तो अब देखो six minus four two, nine minus six three, thirteen minus nine, thirteen minus nine four five. तो आप देख रहे हो ये एपी में three minus two one, four minus three one, five minus one one, five minus four one. तो यहाँ पे एक बार ही डिफरेंस करने से आप देखो ये वाला ही सीक्वेंस क्या आ गया, एपी में आ गया। वहां पर तो दो बार हमें डिफरेंस करना पड़ा था, then वो एपी में कन्वर्ट हुआ था। तो यहाँ पर हम बेसिक मेथड से भी जा सकते हैं, आप ट्रिक से भी करोगे तो कोई दिक्कत नहीं। तो मैं दोनों में सर से बता देता हूँ, मैंने डिस्कस कर ही दिया है, ठीक है, तो अब तो कोई दिक्कत है ही नहीं। तो आप देखो ए एन फाइंड करने के लिए क्या करो, इनको इनसर्कल कर लो, तो ए एन क्या हो जाएगा आपका, ए एन फर्स्ट वाला एज it is लिखो फोर प्लस, फिर इसको लिखो टू और इसके साथ क्या मल्टीप्लाई करते हैं एन माइनस वन अपॉन में फैक्टोरियल वन प्लस वन, वन के साथ क्या मल्टीप्लाई होगा one into n minus one n minus two upon में फैक्टोरियल टू। ये हो गया आपका ए एन। आप इसको सॉल्व करोगे फोर वन का फैक्टोरियल वन ही हो जाएगा, तो ये हो जाएगा two n minus two plus इनको मल्टीप्लाई करो n square minus two n minus n plus two upon में टू। यहाँ पे आप एलसीएम ले लो, तो यहाँ से ये हो जाएगा four minus two two, n square minus three n plus two upon two. LCM लोगे तो क्या बनेगा, ये टू इधर, तो ये हो जाएगा four n plus four plus n square minus three n plus two upon में two into one one two, ठीक है। ये वन इधर जाएगा तो एज it is रह जाएगा, कोई भी चेंज होगा नहीं, ठीक है भैया। अब आप देखो ए एन, ए एन हो जाएगा n square four n minus three n plus n four plus two six upon में टू, ये हमारा बना ए एन, ठीक है। ये तो मेथड हुआ, क्या मतलब जल्दी से कैसे कर सकते हो इस, ये तो ट्रिक है। बेसिक में हम क्या करते हैं और पेपर में आपको यही कर कर आना है, ठीक है। अब ये ऐसा मत कर देना, हाँ अगर दो आ जाए, अगर आपको दो बार डिफरेंस करने की ज़रूरत पड़े, दो तीन बार करने की ज़रूरत पड़े, then आप ये मेथड अप्लाई करना। अगर फर्स्ट बार ही डिफरेंस करा और वो जो सीक्वेंस आया वो ए या ए पी और जीपी में कन्वर्ट हो गया, then आप लॉन्ग वाला मेथड कर कर आना, ठीक है। तो इसे एस के इक्वल ले लो फोर प्लस सिक्स, जैसे यहाँ पर अब देखो एक बार आपने डिफरेंस करा, ये एक बार डिफरेंस है, इसे हम नहीं काउंट करेंगे, ठीक है। अब देखो इस ये जो लास्ट वाला है, इसे हम काउंट नहीं करते हैं, ठीक है। अब देखो एक बार डिफरेंस करा, ये वाला सीक्वेंस किसमें, एपी में, क्योंकि डिफरेंस सेम है। एक बार डिफरेंस करा और कन्वर्ट हो गया सीक्वेंस किसमें, एपी या फिर जीपी में, then हम लॉन्ग वाला ही अप्लाई करेंगे, ठीक है। Four plus six plus nine plus thirteen plus eighteen and up to so on. कैसे करते थे, एस एक टर्म छोड़कर आप लिखो, यहाँ पर सपोज कर लो ए एन, क्योंकि हमें एन टर्म तक सब निकालना है ना, इसलिए four plus six plus nine plus thirteen and up to so on. यहाँ पर आएगा A N minus one plus में ए एन। ऐसा क्यों भैया, ए एन इधर भाग क्यों गया? अब देखो आपने एक टर्म छोड़ दिया है, एक टर्म छोड़ा है। अब देखो ए टू के साथ आया है ए वन, ए थ्री के साथ ए टू, मतलब ए थ्री के साथ कौन आ रहा है, उसके एक पीछे वाला, तो ए एन के एक पीछे कौन सा, ए एन माइनस वन, तो A N minus one A N के साथ आएगा और बाकी ए एन इधर आ जाएगा, ठीक है। S minus S equal to zero, four minus nothing four plus, अब यहाँ पे ब्रैकेट अप्लाई करो। अब देखो फोर के साथ कुछ माइनस नहीं हुआ था वहाँ, तो उसमें हम ब्रैकेट का अंदर नहीं रख देंगे, उसको बाहर कर देंगे। Six minus four two, nine minus six three, thirteen minus four four, eighteen minus thirteen five and up to so on, कहाँ तक, एन माइनस वन टर्म्स तक, और माइनस ए एन। अब देखो total number of terms N minus one ही होने वाले हैं, ये और ये हटा दिया तो ये टोटल कितने रह गए। अब देखो फर्स्ट टर्म से लेकर एन माइनस वन, तो टोटल नंबर ऑफ टर्म्स हो जाएंगे एन माइनस वन, ठीक है। तो इस ए एन को आप इधर ले आओ, तो A N which is equal to four plus two plus three plus four plus five and up to so on plus N minus one terms. अब हमको क्या करना, इस सीरीज का सम निकालना। अब ध्यान से देखो ये सीरीज किस में है, ये जो सीरीज है टू थ्री फोर फाइव, इनको माइनस करो वन वन वन। ये जो सीरीज है ये एपी में है क्योंकि डिफरेंस सेम है, तो यहाँ पे एपी का सम का फॉर्मूला लगा दो। एपी का सम का फॉर्मूला क्या होता है, N upon two, two A plus N minus one D. A है टू, डी है वन और एन है नंबर ऑफ टर्म्स है एन माइनस वन। रिप्लेस कर दो यहाँ पर, तो ये बनेगा four plus N minus one upon two plus sorry two A plus N minus one minus one D है वन, तो ये हो जाएगा four plus N minus one upon two, two into two four plus N minus two, तो four plus N minus one upon two ये हो जाएगा एन प्लस टू, ठीक है। अब आप एलसीएम ले लो, इसको इधर शिफ्ट करो तो two into four eight plus N minus one N plus two upon में टू, तो ये बनेगा eight plus N into N N square N into two two N minus one into N minus N, और ये हो जाएगा minus one into two minus two upon two, तो ये हो जाएगा N square plus N eight minus two plus six upon two, ये हो गया एन। अब देखो इस वाले मेथड से करा आपको कितना टाइम लगा और इस वाले मेथड से एन इसलिए आ गया था। Then अगर हमें ए एन मिल जाए तो हमें एन टर्म तक का सम का फॉर्मूला क्या होता है, sigma A N. S N क्या होता है, सिग्मा ए एन। तो S N which is equal to sigma A N, तो ये हो जाएगा sigma N square plus N plus six upon two. अब आप देखो वन अपॉन टू क्या है, कांस्टेंट है, तो हम इसे बाहर कर सकते हैं, तो आप इसे बाहर कर दो वन अपॉन टू। अब आप देखो सिग्मा को क्या, अच्छा मैं एक स्टेप इंक्रीज ही कर देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं। N square plus N plus six one upon two. अब आप देखो सिग्मा को अलग अलग कर सकते हो, तो सिग्मा को आप अलग अलग कर लो, sigma N square plus sigma N plus sigma six, ठीक है। अब आप देखो सिग्मा एन स्क्वायर का फॉर्मूला क्या होता है, सिग्मा एन स्क्वायर का फॉर्मूला होता है N N plus one two N plus one upon six. Sigma N का फॉर्मूला होता है N N plus one upon two. और आप देखो सिग्मा लैम्डा क्या होता है, सिग्मा लैम्डा होता है सॉरी सॉरी सिग्मा लैम्डा होता है लैम्डा एन, बस लैम्डा कांस्टेंट होना चाहिए, तो सिग्मा सिक्स क्या हो जाएगा, सिक्स एन, तो ये हो जाएगा one upon two sigma N square N N plus one Two n plus one upon six plus sigma n, sigma n है n n plus one upon two और सिग्मा सिक्स है six n. One upon two. अब आप देखो सारे में क्या कॉमन है, एन कॉमन है तो एन को कॉमन कर लिया, पीछे रह गया n plus one, two n plus one, और आप एलसीएम भी ले लो, एलसीएम लोगे तो एलसीएम आएगा सिक्स, टू और सिक्स का एलसीएम सिक्स, टू को सिक्स मतलब सिक्स को टू से डिवाइड करोगे थ्री, तो थ्री ऊपर मल्टीप्लाई कर दो, three into n plus one और प्लस ये सिक्स तो इधर इधर आएगा तो थर्टी सिक्स, तो ये हो जाएगा एन अपॉन ट्वेल्व, मल्टीप्लाई करो n into n two n square, n into one n, one into two n two n और one into one one, plus three को अंदर शिफ्ट करो तो three n plus three plus thirty six, ये हो जाएगा n upon twelve two n square n plus n three n, three n plus three six n, one plus three और फोर्टी, ये हो जाएगा फोर्टी एन अपॉन ट्वेल्व, इनमें टू आप कॉमन करोगे तो n square plus three n plus twenty, इस टू से ये कैंसिल होगा तो n upon six n square plus three n plus twenty, ठीक है। तो ये कुछ ऐसा बना, ठीक है। तो आप देख लो यही आएगा, तो ये हो गया आपका एस एन। तो आप देखो एक बार।